हालो फ्रेंड्स मैं देविश्यू हमारे यूटूब चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल इकिन को प्रेस करें ताकि आगे आने में सभी क्लासिस के नॉटिफिकेशन जाएं वह आपको मिलते रहे हैं तो लिए आगे अपने प्रेशर अलसर प्रेशर अलसर जो होता है उसको और भी कही नामों से जानते हैं प्रेशर जो होता है उसको बैड शौर्ब बोलते हैं प्रेशर का मिली के उसको बोलते हैं यह शोता है वहा है कूसी प्रेश्र होने कि वजह से वहां के ले में这个 कर दो अब बात करते हैं कि प्रेशर अलसर बनने का कारण क्या किया क्या बनते हैं क्या इdiολोजी का फेक्टर हो सकते हैं पिए इटियोलोजी की बात करें चैनि किया करतो है करने आर्ड च सबसे कोमने ब्लाइवा द से शतया है किसीवी प्रिक प्रेशीर के बसे और उसकी द स estamos च्टेरब देशिय मेरा नहीं टूटने लगजाथा है जिसके विए से वहां की सिस्का फोरमिशन होना अलसर का स्टायर बन सकते है इसके स्कुलिटि भाज़ सकते हैं इसके लाब आप करें एकन आप इत्만 की इम विलेटी इम वहमालीटी का में कि इन और तर पॉजिशन के तर लेटा हुआ है कोई भी पॉजिशन जह नहीं हो रही है को या उसका बरेंड ड़ा है और कंटिनीए लेक्सार पड़ा है तो उसके भी किसची का घुशल का फॉर्मिशन जाता है इसके लिए पने बात करें अधर फिक्टर की फिरिक्शन छोड़िक्शन का मैंस क्या है कहीं रपियों हो रहे है चन्टीनियोस ली अगर कर लोंड़न तक और किसी भी बर्नी प्रॉमेंनेंस पर अगर अगर भी हो रहा है तो उसकी अदसे भी अनसर होने कि तासरे जहें बढ़ जाते हैं इसके लावा सबस्टन करें बात करें अपर कोई भी ऐसा area body का जो moist है जहां dryness नहीं है continuously weight बना हुआ है उसके उपर पे अगर प्रेशर लगता है तो skin के damage होने के chances जो पढ़ दाते हैं तो moisture भी एक गोज हो सकता है कि इसका बैश्यों का या pressure ulcer का इसके बात करें अपर altered sensory perception जो है altered sensory perception means की patient जो है उसको sensation जो हो brain तक पहुची नहीं रहे है उसको continuous लगर pain हो रहा है weight position में अंदर लेटा है घहा बने जले जा रहे है सब्सक्राइब नहीं किया गया रहने साहिए अगर perception जो है वाटर उसके के अंदर भी क्या हो सकता है ulcer या पैट्सर नंता से जहां हो सकते है इसके लावा unhygienic की air body की क्या है अगर अगर बात नहीं किया गया मसाज जो है अगर पुषिंट जा लाउंटर तक बैड़ पे है कभी back massage है ऐसी condition जो नहीं दीगी अगर नहीं दीगी अगर अलगाता बोले की उपर तो वह भी कॉल कर सकती है क्या ulcer इसके लगा imbalance अगर nutrition है कि इंबैलेंस nutrition अगर हो रखा है इंबैलेंस nutrition है यानि विटामिन से की कमी है प्रोटीन की कमी हो रहे हैं ऐसे न्यूट्रियंस की कमी है जो body tissue का या body की जो cells होती है उनके formation में help करते हैं अगर उनकी ही कमी हो जाए ऐसे और nutrients जो गहा करने में help करते हैं उनकी कमी हो जाए उसके वह से भी pressure ulcer बनने के चांसे बढ़ सकते हैं तो यह क्या थे एक common heatological factor थे जिनकी बश्य प्रेशर अलसर जाया वो बन सकते हैं या bad issue जो हो सकते हैं अब इसके लिए बात करते हैं अपर कि ऐसी कौन-कौन सी sites common होती है जहां pressure ulcer होने के चांसे सबसे जादा होते हैं तो यह बात करते हैं common sites की कि ऐसी कौन-कौन सी common sites हैं जहां pressure ulcer होने के चांसे जहां बुसर सबसे जादा है common sites जो है वो depends करती है patient की position में कि patient जो कौन सी position पे long term तक लेटा है तो इसके बात करें सबसे करें supine position की first one supine position अगर बात करें supine position की supine position में अगर patient long term तक लेडा रहेगा तो उसके कहां कुंसे body site पे अलसर बनने के चांसे होते हैं अगर supine position पे लेटा थे सबसे पहरा जो बुरु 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 बात करें कि second one कहां से लिखा होता है पीछे कंजोंक तर से इसके पुला बॉन से तो इसके पुला की उपर भी चांसे होते हैं कि सीज के अलसर बनने के इसके लावाद इसके लिखा होता है तो सेक्रम जो होता है वो एरिया भी मौस्ट सिंसिटिव अरिया है जहां पर इसके लिखा होते हैं इसके लिख बात करें नी जो है होते हैं अगर पिशंट सूपाइन बोस्पी में लेटा तो यह सारी की सारी कोंन साइट होंगी पर इससर बनेगी बात करें दूसरी पोजशन के दो प्रक्वजांब प्रेशन जिए में लेता है। अगर प्रेशन साइट लाइन पूईशिए में साइट लाइन का पी आपक्या में याद सबूंत मैंने हम alma करताarna वेले होताह न्हीं को प्रेंग्वियदी के अलावा यहाल नुब इसाइड को होता हômा कि इता है शॉल्डर साइड लाइम लेटा होगा तो कंता जोब भी तरफ तरफ होगा इसके अशाएं वह हमें लिखने के तरफ होते हैं तो यह सारे के सारे यहां बढ़ जाते हैं यहां बढ़ जाते हैं तो यह क्या है प्रोणिक प्रोमेंज जहां बोन का औहार है जो पार्टम टैम के लिए अबने के बनने के बेट शोर या प्रिशन बनने के बार किरें अबर फैट्र बंत फैवला सोज़िशन में है तो फैट्र बेट्थे को अबनने के छांसे में वहाँ भी टॉच होगा आगे का जो चिस्त का अरिया वहां बनने के चांसे जो होता है उसके ऊपर अलसर बनने के चांसे इसके जबाद मालबेस बन की बात करें नीजे कि अरिया जो होता है वहां अलसर बनने के चांसे जो बढ़ जाते हैं तो पर प्रेश्र की कोवन साइट जो डिपेंड करती है पोजिशन के की पेशिट लॉंग डर्व तर कौन सी पोजिशन के इंटर स्टेक कर रहा है जिस कि अधर प्रोमिनेट जित्दा ज़्यादा कॉंटेक्ट में हैगा कंडिशन उत्मीं जदा बस होगी है चलिए बात करते हैं कि अपना पता कैसे लगा सकते हैं कि प्रेशर अलसर की सीवियरटी जे वो कितनी है प्रेशर चो जो ओता है उसको अडिटिफाई करने के लिए उ पर्वान अब्रेडन और दूसर का नंसी नंसी बिस्टों इनोने 1987 में नैंसेवन में बैर इनकी अबरेड़ चेल गेची तो दिनोने दो दो सिवेर्टी उव प्रेड़ शेर तर इनोने इसको डिया जिसका मिनीम्म स्कोर उने डिसाइड कीति अक्कि तब सिक्स उस स्केल का और मेक्जिन denken स्कोर जो है वो डिसाइड कीया 23 जो दोनों कॉसेंवाजन तब करना है कि क्थीे में उसकोर धवो किता होता है और मैंग बटिसकोर जो है वो कितना होता है अब इन्हों थे इन созब् races vac eh का स्कूर 19 hope to 23 तो वो रिस्क जोम में उसको कोई भी रिस्क नहीं कि प्रेशर अलसर होने की अब या कुछ सब स्कुल्स कि उपर डिसाड कि वो सब स्कूल्स क्या थी उन सबस्कुल्स की इसको एक था फ्रिक्षन या बात करिए है सियरिंगी सेकिन वन था नूट्रिशन नेश्ट वन था एक्टिविटी फोर्थ वन था मोईस्चर फिर्थ वन था मोबेलिटी और नेश्ट वन था शेंस्टरी प्रस्टिप्शन यह च्छे प्रैटिर्या थे शेंट लेके बेसिस के पुर्म आने ग्रेडिन स्केल का इसको जोड़ी साइड किया यानि यह कॉजिन फेक्टर हो सकते हैं कौन से चीज यह वो कि इतनी अफेक्ट कर रहे हैं उसके साथ सबना स्कोर डेसाइट है जो मिनिमम सिस्ता और नेग्जनों 23 अगर किसी पेशिंग का स्कोर 19 तो 23 आता है तो वो नो रिस्क जोन में हैं इसके अलावा नेक्स में बात करे 2017 अगर को रहा है तो गोड Dwight रिस्क में आ रहा है और अगर बात-करे एक्षमजन का रही हैं थ् yoga वो आय मिंग आ रहा है है और 9 तो किन-डिशन जे और 6 और 9 के एचीज बरी तो बहुत सीवयर कंडिशन है कि वहां क्या होने के चांद से बहुत जादा है लावा है टो यह थे उने को याद रख रहता है कि ब्रिड इंट के माफ के आगर जो च्छे माफ दंवें वो कौन से च्छा, इसके अपर रूपर रिद्न स्कीर का स्कोर हो रहता है, है क्योंकि कोई अप्छेन प्रिड लोगत का वगत अगर अब आपने से अक्सेट हुजा ऑ कौन सा गड़र इसकल का पार्ट नहीं है तो अपने मुझ्यान में यह अच्छा होने चाहिए के लावा कौन सा इसका पार्ट जह हो नहीं है डी किसने थी बार्बरा ब्रेडर ने और नैंसी इस्ट्रॉम ने नहीं नेल में, पर नेलकन कल चाहिए कि गड़र ने के सीसर Eck말 के नुस्ट के साथ इसे सबुआ हुए करका है कि पक्रीवेंशन का प्रिचेन कि अपर बचा ही कैसे सकते है कि पेशेंट को क्या ना हो बैड शोर हो ही ना सबसे पहले तो अपने को कोई भी susceptible person होता है उसको इंटिफाई करना है कि पेशेंट की susceptibility कितनी है susceptibility का पेशेंट का पता कैसे लगेगा advance ही जागी नहीं है पेशेंट का सकता है नहीं का सकता है पेशेंट किस condition से किस बीमारी से सफ़र कर रहा है तो अपने को सबसे पहले susceptibility का जगा पता लगाना है इसके अलावा continuous लेगर पेशेंट बैड रिटेंट है तो continuously इसकी पोजिशेंट ज़ने को चेंज करते रहे है और पोजिशेंट को टाइमिंग क्या अजिए तू आरी हर दो अटे से पेशेंट का पोजिशेंट जगाओ चेंज कर करेना है पेशेंट को जब भी बोस करवा जाते है तो warm water with soap करवाओ warm water with soap alcohol है जो है वो कभी भी यूज में नहीं लेनी इसके अलावा कोई भी air mattress है या mattress with water water का mattress है पानी भी बहा होता है मेटरस के अंदर वैसे वाले mattress जो है वो काम में लेने है ताकि वो फ्लेक्सिबल हो वो प्रेशर में से जिनरेट ना करें ताकि कि किसी भी burning प्रेशर पड़े इसके लावा हाईजिंग जो continuously maintain रखनी है यानि मसाज वागरा प्रेशंट की बैग मसाज है जो जो एरियां है वहां वहां वोटर से की नोची है प्रेशर के ओपर अपलाई नहीं करना है इसके अलावाद एक्सिम की बात करें तो nutrition जो है उसका विजान रखना है नहीं हाई-प्रोटिन डाइट हाई-विटमिन-C डाइट जो प्रस्काई करते हैं नहीं है ताकि एजली वहां आधिसर जो है वो ना बने तो यह कुछ रिजिन हो सकते हैं कुछ कारण है जिनके वज़से अपन बचा सकते हैं कि प्रेशंट को क्या ना हो अब बात करते हैं YUक्रीटमेंट की क्या ट्रीट्रीटमे》 इधन अगर जो है वो परिशयरा को जाये सो जाय का बात करके łद को आये तो पक्हां के वाद कलाए विटरीटमेंट की कि तो ट्रीटमेंट सबSe 그것 प्सेघल जब भी नर्स जो ए वह हिए को सब्सेद हाग और तो जहरक है शौट सेब करती नोच नैना मोरे भुदिजमेडाल सबना बाता अटो भलं दीद केरीगे बता लब करना उसके बहुता कि इसे सब्सक्राना चाहिए इंदे हभिए अगर उसके इंदर कहीं भी पस का फॉर्मेशन रखाई पस इस देर तो अपने वो क्लीन करना है एस तू को तू से ठीक है जिंक ऑगसाइड जो होता है वो भी अपना अप्लाई का सकते हैं मॉंडी के ऊपर इसके विए जो है यह यह अलसर है हाउ हर्मे में जो है फुल होता ह इसके लाव जेनरल टेक्निक की बात करे जाया है तो इंसुलीन की ड्रोप जो होती है इंसुलीन जो होता है वो भी टिश्यू फॉर्मेशन में हेल्प करता है तो इंसुलीन ड्रोप जो होती है वो भी डाली जाती है अगर कहीं गहाव बना है तो इसके विए इसके लावा तो इसके विए इसके लाबा जो की एंटिसेप्टिक होइंडमेंट है जो रोपर में प्रिस्काइब किया है वो कंटिनुसली बिज इस्ट्राइब टेक्निक अपने को थान मेरना है क्योंकि इंफेक्शन होने के चांस पर ज्यादा होता है जब भी ओपन वूंड मिलता है तो अपने को जाद से ध्यान रगना है कि इसके बूंड को गवर अपर रखा जाए अग्सक्राइब आपक्षान होने से महां पचा जाए अज़ बढ़ जाते हैं तो यह क्या था पूछ आसलता कि प्राइब रिस्वांसिपिटी क्या होगी कौन कौन से थीजें आपका मिले सकत पूजिए काम में आता है यहां से कॉशन आता है वैसे तो ध्लासिफिकेशन में होता है प्रेशर अलसर का कि क्लासिपाइब बेगा गया स्टेज 1, 2, 3, 4, 5 में वो भी सारे के सारे सीवेटी की परसे से चलिए बात करते हैं क्लासिफिकेशन की स्टेज 1 जो होती है उसके अ एपिडर्मी जो होती है, second stage के अंदर epidermis जो हो डेमिज होती है और little bit dermis भी involved हो जाती है बात करें अपन third stage गी, तो third stage के अंदर epidermis, dermis और इसके निज़े subcutaneous tissue होते हैं, वो तीनों के तीनों involved हो जाते हैं और इसके गहा बहुत सीवे रहता है, बहुत सीवे पैंफुल होता है फोर्स stage की बात करें, तो subcutaneous तब गहा पहले ही पहुंच चुका है फोर्स stage के अंदर bond और muscles जो हो भी क्यादाती है involved हो जाती है और last stage जो step होती है, वो ती 5th stage, 5th classification जो हो लास classification जो unclassified है, unstageable है, यानि कोई भी stage नहीं होती है, पूरा सा पूरा area जो है, वो involved होता है other surrounding to tissue है, वो भी involved होती है, गहरा अधाव बन जाता है इसके कोई भी stage के इंदर क्लासिफाइद नहीं किया गया है, इसका पाटिकुरर नाम जाएगा है stage, फिल्स, जो सबसे severe जो होते हैं, वहाँ treatment यह कोई भी chance है, जो लबब 0 होते हैं, तो ऐसे प्रेशर अधाव क्लासिफाइद भी के लिए हो सकता कि यहां से कौशन आजाए कि second stage के इंदर कहां थे involvement होता है, third stage के इंदर कहां थे होता है तो यह था, प्रेशर अधाव से अमीद है कि आज का topic जो वो देजी था, कुछ important question थे, आपने कहिए होंगे, important exam जो अधाव क्लास आपको अच्छे लगी हो, तो वीडियो को like करें, वीडियो को ज़ल सा share करें, और continuously हमारे YouTube चैनल कंसर्पनासे से जूड़े रहें, अभी हमस आपको धन्यवाद, thank you